Hello everyone, welcome to my channel Gupta Coaching Centre. I am Nisha Gupta from GCC. So आज की वीडियो में मैं full subtractor को एक्सप्लेन करूंगी, जैसे कि अपने पिछली वीडियो में हाफ Subtractor के बारे में पढ़ा था। Full subtractor क्या है? Full subtractor is a combinational circuit that can perform the subtraction of the three input bits. It consists of three inputs and two outputs. देखो इसमें थ्री इनपुट्स होते हैं एंड टू आउटपुट्स होती हैं। थ्री इनपुट्स बिट्स जो हैं वो इंक्लूड करती हैं two significant bits, one is the minutes and the second is the subtrahands and the previous borrow bit. A full subtractor is made by combining the two half subtractors and additional OR gate. ये देखो यहाँ पे मैंने क्या बनाया है, full subtractor. ये थ्री मेरे पास है इनपुट वेरिएबल्स एंड टू हमारे पास है output variables. One is a difference and second is the borrow. अब उसके बाद हम करेंगे ट्रूथ टेबल। देखो ट्रूथ टेबल में हमारे पास क्या है, इनपुट uh, हमारे पास है three A B C and output है difference and borrow. Zero zero zero, difference is zero and borrow is zero. इसका अपने डिफरेंस कैसे करना है, ए माइनस बी ब्रैकेट में माइनस सी। पहले हम दोनों को माइनस करेंगे, ए माइनस बी जीरो, फिर उसको सॉल्व करेंगे, zero minus zero is also zero, difference is zero and borrow is also zero. So उसी के अकॉर्डिंगली हम डिफरेंस निकाल लेंगे एंड बोरो को कैलकुलेट कर लेंगे। ये हमारे पास है ट्रूथ टेबल Subtractor का। क्लियर? उसके बाद हम करने जा रहे हैं ये ट्रूथ टेबल करने के बाद हम करते हैं इसकी के मैपिंग। के मैपिंग हम डिफरेंस की भी करेंगे, हम बोरो की भी करेंगे। यहाँ पे मेरे पास थ्री इनपुट्स हैं। अगर मेरे पास थ्री इनपुट्स हैं तो कितने बॉक्सेस बनेंगे, एट बॉक्सेस बनेंगे। First of all one two three four five six seven eight boxes हम बनाते हैं। पहले के मैपिंग में डिफरेंस की करूंगी। इसमें मेरे पास थ्री इनपुट्स हैं, A and B C, A complement A, B complement C complement, B complement C, B C and B C complement. जैसे कि ट्रूथ टेबल में हमारा रिजल्ट आया था, डिफरेंस का जो रिजल्ट था ट्रूथ टेबल में, उसी के अकॉर्डिंगली हम लोग आउटपुट फिल कर लेते हैं। आउटपुट फिल कर दिया तो उसका रिजल्ट क्या है, A B complement C complement. Second का रिजल्ट है A complement B complement C, third है A B C and fourth है हमारे पास A complement B C complement. सबकी एडिशन कर देते हैं। ये क्या मेरा बन गया डिफरेंस। ये मैंने के मैपिंग का जो है फुल एडर Subtractors का जो है के मैपिंग के साथ इसको डिफरेंस निकाला है। After solving this then we can write the difference A XOR B XOR C.
अब नेक्स्ट हम करते हैं के मैपिंग फॉर बोरो के लिए। इसके लिए भी सेम हम एट बॉक्सेस बनाएंगे। थ्री मेरे पास इनपुट्स हैं और जो मैंने ट्रुथ टेबल किया था उसमें जो मेरे पास बोरो आई थी वो आउटपुट हम इसमें फिल कर लेते हैं। आउटपुट फिल करने के बाद हमारा रिजल्ट आता है ए कॉम्प्लीमेंट सी। ये देखो पेयरिंग बन गई वन एंड वन की, इधर भी वन वन की, वन वन की एंड इधर भी वन वन की। तो ये मैंने तो के मैपिंग में आपको सब सिखाया था कैसे आपने पेयरिंग करनी है। क्या रिजल्ट आया, A complement C plus A complement B plus B C. After solving this the result is A complement B plus A XOR B whole complement bracket close into C. Clear? ये मेरी के मैपिंग थी डिफरेंस एंड बोरो के लिए जो मैं full subtractor के लिए कर रही हूँ। उसके बाद मैं करने जा रही हूँ circuit diagram by using the logic gates. ये देखो जो सर्किट डायग्राम्स है, सर्किट डायग्राम में हम किस किस को यूज करेंगे, एक हम करेंगे एक्सॉर को, ठीक है, उसके बाद हम करेंगे एक मल्टीप्ली एंड गेट को और एक करेंगे नॉट गेट को। देखो फर्स्ट ऑफ ऑल हम थ्री जो है इनपुट्स लेते हैं ए बी सी, तीनों इनपुट मेरी एक्सॉर गेट में गई तो रिजल्ट जो आउटपुट आया वो आया difference A XOR B XOR C. Clear? उसके बाद मेरे पास है एक इनपुट है बी की, एक इनपुट है सी की, वो मैंने एंड गेट में दो इनपुट सी, एक आउटपुट रिजल्ट आया बी सी। एंड नेक्स्ट मेरे पास एक इनपुट है ए ए से एंड सेकंड मेरे पास है बी से। तो ये देखो ए से पहले मैंने बनाया ए कॉम्प्लीमेंट, कैसे, नॉट गेट को यूज करके। तो ए कॉम्प्लीमेंट और बी जो है इनको मैंने दो इनपुट्स ली, ये मेरे पास एंड गेट में है तो रिजल्ट आउटपुट आया A complement B. Clear? Next मेरे पास टू इनपुट्स है, एक ए कॉम्प्लीमेंट, पहले मैंने ए लिया उसका कॉम्प्लीमेंट बनाया, नेक्स्ट मेरी इनपुट है सी, तो क्या बन गया एंड गेट में मैंने दो इनपुट्स डाले तो रिजल्ट आ गया ए कॉम्प्लीमेंट सी। अब ये जो तीनों रिजल्ट आए मेरे पास, अब तीनों रिजल्ट को मैं क्या करूंगी, तीनों रिजल्ट को हम और गेट में डाल देते हैं, तीनों की मेरे को एडिशन चाहिए। जब मैंने इसको और गेट में डाल दिया तीनों इनपुट्स को, रिजल्ट क्या आ गया B C plus A complement B plus A complement C. तो ये मेरा सर्किट डायग्राम था full subtractor का। क्लियर? तो आज की वीडियो में मैंने आपको full subtractor के बारे में बता दिया है, वो होता क्या है, उसमें थ्री जो है इनपुट्स होती हैं, टू आउटपुट्स हैं, एक डिफरेंस है, एक बोरो है, उसका ट्रुथ टेबल हमने सॉल्व किया है, के मैपिंग फॉर डिफरेंस के लिए है, के मैपिंग फॉर बोरो के लिए है एंड उसका सर्किट डायग्राम है। अब अपनी नेक्स्ट वीडियो में मैं full subtractor को नैंड गेट के साथ करूंगी।